नमस्कार मैं हूँ प्रभात और आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स क्लैश आज IPL के डबल हेडर मुकाबले होने वाले हैं पहला मैच बेंगलूरू और CSK के बीच होगा वहीं दूसरे मुकाबले की बात करें तो यह DC और SRH की बीच खेला जाएगा पहला मुकाबला सारे 3 बजे 2 पहर वहीं दूसरा जो मुकाबला होगा वो शाम के सारे 7 बजे से खेला जाएगा कल के मुकाबले में राजस्थान रोयल्स ने कोलकाता नाइट राइडर्स को 6 विक्टों से करारी हार दी और वहवेरिंग के ट्रैक पे वापस आ चुके हैं सबसे पहले राजस्थान रोयल्स ने इस मुकाबले में टॉस सीद करके गिंदवाजी करने का फैसला किया और कोलकाता की टीम को 20 ओवरो में 133 रन ही बनाने दिये या दुस्तों महज 133 रनों पर रोक दिया कोलकाता की टीम को और त्रिपाठी ने बता दू आपको कोलकाता के लिए शरवाजिक 36 रनों की पारी खेली राजस्थान की तरफ से क्रिश मौरिश ने धमाकेदार गिंदवाजी करते हुए 4 विक्ट चटका है जवाब में राजस्थान रोयल्स के कप्तान सैमसन के नोटाउट 42 रनों की बदौलत आर आर की टीम ने कोलकाता नाइट राइडर्स को 7 गिंद सेश रहते 6 विक्टों से करारी सिकस्त दी लेकिन इन सब के बीच राजस्थान रोयल्स के रियान पराग ने शबका ध्याना कर सिद किया ठीकाता की टीम की बल्लेबाजी चल रही थी और इनिंग्स के आखरी ओवर में क्रिस मौरिस की गेंद पर कमिंस ने जोड़दार स्ट्रूक लगाया लगा की बॉल शक्के के लिए चली जाएगी लेकिन तभी रियान पराग ने शांदार कैच बगड़ा और कैच लेने के बाद unhोने सेलिब्रेट करते हुए उन्होंने राहुल तवेतिया के शाथ सिल्फी लेने का रियक्शन दिया निस्चे तोर पे ये बहुत ही कमाल का पल था इसे देख करके सभी हैरान थे दोस्तों आपको अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना और शाथी क्रिकेट के लिए टेस्ट खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई और बी सिफ लव यू आल